तो finally मारूती सुजू की Swift की 4th generation launch हो चुगी है और आज आपको मैं इस वीडियो के अंदर complete detailed में बात करने वाला हूँ कि इस 4th generation के अंदर क्या-क्या changes हुए हैं, क्या-क्या features हमें देखने को मिलें और कौन-कौन से variants आ रहे हैं तो वीडियो को N तक देखेगा और बहुत जल्दी एक मैं नई वीडियो लेके आऊँगा कि जिसके अंदर हम बात करेंगे Swift 4th generation के उपर कि इसके अंदर कौन सा variant, value for money है आपके लेने के लिए तो अगर आप लोग इस गाड़ी का प्लान कर रहे हो या इसके बारे में knowledge लेना चाहते हो तो यस ये वीडियो आपके लिए काफी अच्छी informative होने वाली है तो वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं तो सबसे पहले आपके सामने मैं एक चार्ट दिखा रहा हूँ यहाँ पर आप यह देख सकते हो कि Swift की 3rd generation जो की अभी currently चल रही है और Swift की 4th generation जो की अभी recently launch होई है इसको मैंने आमने सामने रखा है तो आप यहाँ पर यह देख सकते हो गाड़ी की जो लंबाई है नई वाली जो Swift 4th generation आई है 15 mm गाड़ी की लंबाई बढ़ी है बाकी मैं अगर बात करूँ चुड़ाई के अंदर बिल्कुल सेम है तो उनों height में height में जो current Swift आ रही है 3rd generation वाली 10 mm जादा है अभी दोस्त यह जो मैं आपको overall specs दिखा रहा हूँ यह एक है बिल्कुल point to point लेकिन अगर आप practical देखो तो 10 mm जो जादा है 3rd generation और अभी जो currently आई है 10 mm बहुत बहुत minor होता है लेकिन yes specs तो specs है तो उसके अंदर आप देखोगे तो height currently जो अभी current generation 3rd generation चल रही है उसकी better है दूसरा wheelbase देखोगे तो wheelbase दोनों में same है engine bay यह बहुत मज़ेदार चीज़ है अभी आप देखोगे कि K series का जो engine आता है K12 यह engine अब यहाँ पे discontinue कर दिया गया है shift के portfolio में और इसको यहाँ पे एक नया engine दिया गया है Z12E तो BS6 phase 2E approved है यहाँ पे लेकिन अगर आप देखोगे power torque इस वाले engine का कम हुआ है तो यहाँ पे अगर आप देख रहे हो मैंने इसे thumbs up दिया है thumbs up क्यों दिया है इसका एक reason है आप यह देखो इसका जो power torque आ रहे है यह low rpm पे आ रहे है तो कही ना कही यह engine better है लेकिन yes अगला जो point आ रहा है वो है 4 cylinder वाली बात तो current जो third generation आती है K series engine हमें 4 cylinder पे देखने को मिल रहा है और Z series हमें 3 cylinder पे देखने को मिल रहा है तो यह देखो एक difference रहेगा और जो भी यह specs है figure के अंदर देखने में अगर मैं बात परो power torque और Z series में current वाले में better है जो 4 generation है लेकिन 3 cylinder वाली चीज मेरे को कही ना कही इसमें गाड़ी में खटक रही है तो जैसी यह गाड़ियां आएं dealership के ओपर मैं इसकी पहले drive करूँगा उसके बाद में मैं आपको यह वाली बात बता पहूँगा कि currently चलाने के अंदर Z series का engine है कैसा दूसरा आप देखोगे boot space में बहुत minor change हुआ है तो यह 2-3 लीटर का change हुआ है राइट अब 4 generation आगई 65 की और 3 generation आती है 268 लीटर की राइट तो यह change आया है बाकी transmission जो है power train बिल्कु सेम तो सेम हमें देखने को मिल रहा है आपको बता दूँ यह जो swift है यह मारूती Suzuki का एक global product है और अगर इंडिया से बाहरा आप देखोगे ADAS भी वहाँ पर आया है currently 4 generation के अंदर इसके साथ smart hybrid भी हमें देखने को मिल रहा है और CVT transmission भी देखने को मिल रहा है in fact अगर मैं बात करूं इंग्लेंड के market की तो बाहर 24 mm के आसपस इस गाड़ी की लंबाई बढ़ी है तो यह चीज़े इंडिया के अंदर लेकिन यही specs है जो मैंने अभी आपको दिखा है और hardtech platform है तो सेम है जिस जिस platform पे अभी third generation आ रही है और यहाँ पे अगर मैं बात क होगे अभी वो जो 4 generation है इस पूरे segment की premium hedge bag में पूरे segment में सबसे अदा माइलेस दे रही है तो 25.75 की माइलेस दे रही है दूसरा यहाँ पे Z series इंडियन इसी इंडियन के बारे में मैं आपसे बात करता हूं थोड़ा क्यों यह थोड़ा सा एक ऐसा point है जो आपको लगेगा जरूर कि इंडियन विल्कुल नया कर दिया अभी इंडियन कौन सा है क्या है तो दोस पहली चीछ जो मारूती सुजू की स्विट इंडिया से बाहर भी लॉंच हुई है ना वी 4 generation उसमें भी यह Z series का इंडियन है अभी अगर आप सोचो कि इस इंडियन का history क्या है जैसे इसका tried and tested था बट Z series की अगर मैं बात करूँ यह dedicatedly सिफ और सिफ में ही यूज हो रहा है इसका कोई history नहीं है कि किसी मारूती की पुरानी किसी गाडियों में यूज हुआ हो कहीं इंडिया से बाहर यूज हो कहीं नहीं ऐसा तो यह चीज है दूसरा आप देखो के k-series के advantage dual jet VT VT आता है राइट अल्मोनियम उस पर आता है engine और काफी अच्छा cooling था इस engine का तो जो भी कापा सीरीज के advantages थे वो सारे मिल रहे हैं आपको कि Z series के अंदर वो सारे advantage मिल रहे है कहीं ना कहीं यह Z series better है as compared with K series engine but वो 3-4 cylinder वाली बात है वो जब तक चलाएंगे नहीं गाड़ अभी तक हमें Swift portfolio में total 4 variant देखने को मिल देते हैं यहाँ पर एक नया variant इनो लॉंच किया है जो की VXI और ZXI के बीच में है VXI optional मैं अगर यहाँ पर बात करूं as of now एक मतलब इस तरीके से segmentation इस गाड़ी का बनाया गया है जहाँ पर ना चाहते हुए आपको उस particular variant पे आना ह समझ में आई है और कहीं ना कहीं इंडियन बायर्स का और हम सब का यह मतलब मारूती Swift जो product है ना यह थोड़ा सा mindset change कर रही है कि जो पहले तक image रहती थी थी ना मारूती में कि आर base variant ले लो या base से एक उपर ले लो और बाकी accessories लगवा लो top variant उसे बना लो वो चीज यहाँ प यहाँ पर standard six year bag यार मतलब एक ऐसी चीज मारूती ने यहाँ पर कर दी जो सोच भी नहीं सकते थे कि मारूती जैसी कंपनी के अंदर जैसी इंडिया के अंदर इसकी image है six year bag के साथ आईगी गड़ी यह बहुत अच्छा मारूती ने step ही है और इसको मैं काफी अच्छा appreciate करता और अभी अगर मैं बात करूं इस premium hatchback की यह देखो एक micro SUV market को भी cutter कर रही है hatchback premium hatchback को भी cutter कर रही है और कहीं न कहीं इसका जो price आ रहा है compact SUV की कुछ गाड़ियों से मिलता जुनता जा रहा है तो starting जो compact SUV का होता है न जैसे अपना Renault काईगर ले लो या Nissan Magnite ले लो तो इन से better आपको swift मिलने वाली है एक अच्छी premium hatchback गाड़ी है दूसरा यहाँ पे 6 airback आ गए halogen projector head lamp हमें देखने को मिलने है standard बेस variant से halogen projector आ रहे है लेम इसके साथ में अगर मैं बात करूँ रियर defogger standard हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है power windows जो आ रही है front और rear चारों उसमें power windows आ रही है तो पहले तक यह VXI से आती ही राइट standard power windows आ गया बहुत बढ़ी है pinch guard आ गया with driver side down तो अभी तक इसके अंदर क्या था pinch guard नहीं आता था और जो power windows थी driver side ही down होती थी अब नहीं होती थी तो अब भी है down भी है pinch guard भी है तो यह एक अच्छा step है standard यह feature हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा है इसके साथ digital instrument panel देखने को मिल रहा है जो कि standard आ रहा है आप यहाँ पर यह देखो auto AC नहीं आ रहा है जैसा बैलीनो पोर्टफोलियो है ना जहाँ पर auto AC हमें देखने को मिल रहा है इसमें ऐसा नहीं है बट वो digital panel आ रहा है कहीं ना कहीं और बेटर हो गया जैसा अगर आप देखो इसका driver information display भी change हुआ center console भी change हुआ और center console में एक चीज रह गई इसका यह जो center part है ना dashboard का यह यहाँ पर 8 degree tilt करा गया अभी फाइदा यह ही हो रहा है easily conveniently driver गाड़ी को चला देखाई उसको operate कर सकते हैं यह एक अच्छी चीज है और बाकि अगर मैं बात करूं यहाँ पे VXI optional की तरफ तो suzuki connect app अब आपको वहां से VXI optional से मिल रही है right push start button keyless entry यह आपको वहां से मिलेगा इसके साथ electrically foldable ORVM यहां से मिलेंगे तो currently यह चीजे हैं बट इस पे मैं बहुत जल्दी आपको एक वीडियो बना के दूँगा कि क्या क्या features आ रहे हैं और साथी साथ अभी इसमें colors की बात करो आप तो देखो यहाँ पे दो नए color add-on करे गए हैं जो अभी तक नहीं थे इस सिर्फ portfolio है तो यह novel orange आ गया तो यह XI से ही यहाँ पे आना पड़ेगा तो यह हुआ और यहाँ पे बात करें sizzling red पहले से आता था और expanded silver उपर से ले तक मीचे तक सारे variants में available है यह color white color available है इसके साथ magma gray color तीन colors यहाँ पे standard हमें यहाँ पे available करवाए हैं बाकी यह dual tone के अंदर हमें और add-on colors देखने को मिले हैं तो as of now यही update है मारूती सुजुकी सुख के उपर 4th generation पे तो आपको यह कैसी लगी वीडियो मेरे को comments में बताओ और आप क्या चीजें और इसके बारे में जानना चाते हो यह बाते भी मेरे को ज़रूर बताओ तो बहुत जल इसके उपर मैं most value for money variant आपके लिए लेके आने बने तो मेरे चैनल को subscribe कीजेगा कुछ और अगर additional doubt डर है तो yes आप मेरे को comments कर सकते हैं खतम करते हैं इस वीडियो को thank you so much for watching मैं हूँ संचे सकसेगा